Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं Newland Octave Law यानी न्यूलैंड का अष्टक नियम। तो ये नियम क्या बोलता है, आइए सारी चीजें हम लोग समझते हैं और ये नियम है किस लिए। तो देखिए, न्यूलैंड साहब ने एक टेबल बनाई। ये टेबल किस नियम के आधार पर बनाई उसे हम लोग बोलते हैं Newland Octave Law. आप लोग पहले इस टेबल पे ध्यान देखिए। देखिए दोस्तों, इस टेबल में क्या देख रहे हैं आप लोग? हाइड्रोजन, लिथियम, बेरिलियम, है ना, मतलब अलग-अलग आप लोग एलिमेंट देख रहे हैं। तो ये टेबल जो है वो एक प्रकार का क्लासिफिकेशन है। क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है? एक जैसे एलिमेंट्स को एक जगह रखा गया है, एक जैसे एलिमेंट्स मतलब जिनकी प्रॉपर्टी एक जैसी है उनको एक जगह रखा गया है, एक जैसे एलिमेंट जिनकी प्रॉपर्टी एक जैसी है उनको एक जगह, एक जगह रखा गया है। तो ये बेसिकली एक प्रकार का क्लासिफिकेशन है। तो ये क्लासिफिकेशन किस आधार पर करा, आइए हम लोग समझते हैं। देखिए, देखिए दोस्तों, न्यूलैंड साहब ने जब ये क्लासिफिकेशन किया उस समय छप्पन तत्व की खोज हो चुकी थी, यानी जो नॉन एलिमेंट्स थे वो कितने थे? छप्पन थे। इन्होंने क्या बोला कि अगर मैं एलिमेंट को उनके बढ़ते हुए एटॉमिक मास यानी बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान में सजाऊं तो उन्होंने एक ट्रेंड नोटिस करा, है ना। जैसे मान लीजिए हाइड्रोजन है, लिथियम है, बेरिलियम, जितने भी तत्व थे टोटल छप्पन एलिमेंट्स थे, इनको इन्होंने बढ़ते हुए एटॉमिक मास में सजाया। तो सबसे हल्का तत्व मतलब जिसका एटॉमिक मास सबसे कम था, तो पहला तत्व था हाइड्रोजन, और जो लास्ट आप लोगों का एलिमेंट था जिसका एटॉमिक मास सबसे ज्यादा था वो था थोरियम। तो इन्होंने इसको बढ़ते हुए एटॉमिक मास में सजाया। इन्होंने देखा हर सातवें के बाद में जो आठवां एलिमेंट आ रहा है ना, उसकी प्रॉपर्टी पहले की जैसी है, फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट आएगा उसकी प्रॉपर्टी इसके नेक्स्ट वाले की जैसी है। तो इन्होंने क्या करा, एक टेबल बना दी, इसे ही हम लोग बोलते हैं न्यूलैंड ऑक्टेव टेबल। ठीक है, चलिए तो पहले तो हम लोग समझते हैं इनका स्टेटमेंट क्या था, इनका नियम क्या था। इन्होंने ये बोला कि अगर हम लोग जो भी, अ, उस समय एलिमेंट्स नॉन थे, टोटल छप्पन थे, तो इन्होंने इसको बढ़ते हुए एटॉमिक मास में सजाया। तो सबसे पहला एलिमेंट जो आया वो था हाइड्रोजन, जिसका एटॉमिक मास सबसे कम था, और जो छप्पन नंबर का था वो था थोरियम। ये क्वेश्चन इस बार के रेलवे एग्जाम में पूछा गया कि पहला एलिमेंट कौन सा था, हाइड्रोजन, और छप्पन कौन सा था, थोरियम था। तो इन्होंने क्या बोला कि ऐसा करने पर हर सातवें के बाद में जो आठवां एलिमेंट आ रहा है उसकी प्रॉपर्टी पहले की जैसी है। जैसे मान लो ये पहला एलिमेंट था, इससे ज्यादा एटॉमिक मास वाला ये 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 था, फिर ये था, फिर ये था। तो अगला जो एलिमेंट था ना, उन्होंने देखा इसकी प्रॉपर्टी बिल्कुल हाइड्रोजन की जैसी है, तो फिर उन्होंने इधर रख दिया। इससे अगला एलिमेंट जो था उसकी प्रॉपर्टी बिल्कुल इसकी जैसी थी, तो उन्होंने इसके नीचे रख दिया। उसके अगला जो एलिमेंट था, है ना, उसकी प्रॉपर्टी बिल्कुल इसकी जैसी थी, उसके नीचे रख दिया। तो उन्होंने देखा यार ये तो बिल्कुल चमत्कार हो गया, हर सातवें के बाद में जो आठवां एलिमेंट आएगा उसकी प्रॉपर्टी पहले जैसी होगी, तो उन्होंने सबको इस प्रकार से सेट कर दिया। इसे हम लोगों ने बोला न्यूलैंड ऑक्टेव टेबल। ओके, इन्होंने बोला कि देखो ये बेस्ट क्लासिफिकेशन है, देखो मैंने क्या तरीका निकाला है, बट ये क्लासिफिकेशन की बहुत सारी कमियां थी। क्या कमियां थी, आइए एक एक चीज करके हम लोग समझते हैं। लिमिटेशन, पहली लिमिटेशन क्या थी, इन्होंने बता दिया कि देखो सारे 56 एलिमेंट्स इस ट्रेंड में फिक्स हो गए, बट ये वाला जो ट्रेंड था इनका कि हर सातवें के बाद में जो आठवां एलिमेंट होगा उसकी प्रॉपर्टी पहले की जैसी होगी, ये ज्यादा सही रिजल्ट नहीं दे पा रहा था। ये केवल कैल्शियम तक ही सही रिजल्ट दे रहा था, इसके बाद में ये रिजल्ट, ये जो ट्रेंड था वो सही रिजल्ट नहीं दे रहा था। जैसे न्यूलैंड साहब ने टेबल बनाई, तो जैसे यहां पर आप लोग देखो क्रोमियम हो गया और इट्रियम, तो इनके अकॉर्डिंग क्रोमियम इट्रियम इनकी प्रॉपर्टी एक जैसी होगी, लेकिन ऐसा नहीं है, क्रोमियम और इट्रियम की प्रॉपर्टी एक जैसी नहीं होती। तो आप लोग देख पा रहे हो कैल्शियम के बाद में सही रिजल्ट मिल ही नहीं रहे। क्रोमियम और इट्रियम की प्रॉपर्टी एक जैसी नहीं होती, इसका आप लोग प्रूफ ये जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है उसमें देख सकते हो, क्योंकि आप लोगों को पता है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल तो काफी अच्छे रिजल्ट देती है, न्यूलैंड टेबल से तो काफी बेटर देती है। तो यहां पर देखो क्रोमियम को इधर रख रखा है, इट्रियम को इधर रख रखा है, तो ये भी मान रहे हैं कि इट्रियम और क्रोमियम की प्रॉपर्टी एक जैसी नहीं है। बात करते हैं सेकंड लिमिटेशन की। सेकंड लिमिटेशन, इन्होंने जो टेबल बनाई ना उसमें टोटल कितने एलिमेंट्स थे, 56 एलिमेंट्स थे। इन्होंने बोला कि भैया, हमने इनसे पूछा कि यार अगर भविष्य में कोई नया तत्व खोज हुआ, नया एलिमेंट की डिस्कवरी, उसको कहां पर रखोगे? तो उन्होंने बोला फ्यूचर में कोई भी एलिमेंट डिस्कवर नहीं होगा, जितने होने थे सारे हो गए। और आप लोगों को पता है फ्यूचर में जब नोबल गैस की खोज हुई, helium, neon, argon, krypton, xenon, तो उनको कहां पर रखते? क्योंकि इन्होंने तो केवल 56 एलिमेंट्स को सेट करके चले गए, बोले भविष्य में कोई तत्व खोज और एलिमेंट्स की डिस्कवरी होगी नहीं। तो जब लेटर ऑन जो एलिमेंट्स डिस्कवर हुए वो इनके टेबल में फिट नहीं बैठ पा रहे थे, ये इसकी सेकेंड लिमिटेशन थी। चलिए बात करते हैं थर्ड लिमिटेशन की। तो इन्होंने बेसिकली एलिमेंट्स को फिट करने के चक्कर में, यहां पर आप लोग देखो, यहां पर एक स्लॉट में एक एक एलिमेंट है, यहां पर एक एलिमेंट है, यहां पर एक एलिमेंट है, यहां पर एक एलिमेंट, यहां पर एक, यहां पर एक, यहां पर एक, यहां पर एक। लेकिन अगर आप लोग ध्यान से देखोगे ना, यहां पर क्या है, दो एलिमेंट है। तो इन्होंने क्या किया, कोबाल्ट और निकल को इधर ही रख दिया। क्यों? क्योंकि उनकी प्रॉपर्टी इसकी जैसी लग रही होगी तो इसमें सेट कर दिया। यहां पर देखो सीरियम और लेंथेनम को एक ही स्लॉट में कर दिया। तो ये इनकी लिमिटेशन थी कि कई जगह इन्होंने एक स्लॉट में दो दो एलिमेंट को फिट कर दिया। अब सिर्फ यही नहीं, कमी क्या है, आप लोग यहां पर देखो यार, कोबाल्ट और निकल को किसके साथ में रखा है, फ्लोरीन के साथ में, क्लोरीन के साथ में। फ्लोरीन और क्लोरीन तो आपको पता है नॉन मेटल है, इनको मेटल के साथ में बिठा रहे हो आप लोग, है ना, या मेटल को नॉन मेटल के साथ में बिठा रहे हो, तो इनकी प्रॉपर्टी इनके साथ में मैच ही नहीं खा रही थी, फिर भी इधर बिठा दिया। आप लोग यहां पर देखो जो आयरन होता है ना, इसकी प्रॉपर्टी कहीं ज्यादा मिलती है कोबाल्ट और निकल से, जबकि इनको इस वाले ग्रुप में रख रखा है, इसको इस वाले ग्रुप में रख रखा है। तो इन्होंने कुछ भी टेबल बनाने के लिए कैसे भी एलिमेंट्स को सेट कर दिया, तो ये लिमिटेशन थी। तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया न्यूलैंड्स का जो लॉ ऑफ ऑक्टेव था, वो बना कैसे और इसकी कुछ लिमिटेशन भी मैंने आप लोगों को बताई, जिससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों Science Magnet की तरफ से नाइन्थ और टेंथ स्टूडेंट के लिए एक नया चैनल लॉन्च हो चुका है, तो जस्ट सर्च करिए science magnet class nine and ten, जहां पर नाइन्थ और टेंथ का कंप्लीट सिलेबस आप लोग पढ़िए science का, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, शानदार मजा आ जाएगा। आ, आप लोग के अलग अलग एग्जाम के लिए, गवर्नमेंट एग्जाम के लिए आपको पता है science का कंप्लीट बैच है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एनवायरनमेंट चारों चीजें पढ़ा रहा हूं मात्र और मात्र सात सौ निन्यानवे रुपए में। पढ़ के देखिए, बिल्कुल मजा आ जाएगा। और साथ में क्या क्या फायदा है, हर टॉपिक का आप लोगों को डिटेल एक्सप्लेनेशन मिलेगा, आप लोगों को चैप्टर वाइज टेस्ट मिल रहे हैं। तो जैसे एक चैप्टर कंप्लीट होता है उसका जाके आप लोग टेस्ट अटेंड करिए। टेस्ट सीरीज अलग से परचेज करनी है, टू नाइनटी नाइन प्राइस है उसका, लेकिन जब आप लोग ये कोर्स परचेज करेंगे इस टू नाइनटी नाइन की टेस्ट सीरीज आपको फ्री मिल जाएगी। कंटेंट बायलिंगुअल होगा, हर क्लास की PDF आप लोग प्रिंट करा सकते हो, एक साल की वैलिडिटी होगी। तो ये आप लोगों की जो टेस्ट सीरीज है अगर अलग से परचेज करना चाहो, यहाँ पर आपको चैप्टर वाइज टेस्ट मिलेंगे, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन मिलेगा, प्रॉपर सॉल्यूशन मिलेगा हर एक क्वेश्चन का। तो ज्वाइन कैसे करना है, प्ले स्टोर पर जाइए, Science Magnet ऐप इंस्टॉल करिए, इसके कोर्स वाले सेक्शन में जब आप लोग जाओगे तो ये आपको मिल जाएगा, बाय नाउ इस पे कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल Subscribe कर लीजिए, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ओके, चलिए और भी मैं दो तीन वीडियो डालूंगा, टेंशन मत लो। जो छोटे छोटे वीडियो है जो मुझे लग रहा है आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, आप बस कमेंट करिए, मैं डालता रहूंगा, टेंशन ना लीजिए, ठीक है। Thank you so much.